नमस्कार, पिछले वीडियो में हम लोगों ने असहयोग आंदोलन को जाना था, समझा था और हमने देखा था कि किस प्रकार चौरी चौरा कांड की घटना के बाद 5 फरवरी 1922 को गांधी जी की घोषणा के बाद असहयोग आंदोलन को समाप्त कर दिया गया था। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं स्वराज पार्टी के बारे में, लेकिन उसका सीधा संबंध असहयोग आंदोलन से है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों रूपों में। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि असहयोग आंदोलन की समाप्ति की घोषणा के बाद कई राष्ट्रवादी नेताओं का विरोध गांधी जी के प्रति खुलकर सामने आया। जैसा कि <clears throat> कई कथनों से हमें पता चलता है कि सुभाष चंद्र बोस ने कहा था कि जब पूरे देश का उत्साह अपनी चरम अवस्था पर था, उस समय इस आंदोलन को समाप्त करने की घोषणा करना एक राष्ट्रीय संकट से कम नहीं था। लाला लाजपत राय ने कहा था जेल में रहते हुए कि यदि भारत के किसी एक गाँव में हिंसा का प्रयोग किया गया तो उसकी सजा पूरे देश को देना कहाँ तक न्याय संगत है। इसी प्रकार के कथन मोतीलाल नेहरू ने दिए थे कि दक्षिण के किसी गाँव में अगर हिंसा का प्रयोग किया जाता है तो हिमालय के गाँव को उसकी सजा क्यों दी जाए। इस तरह के तरह-तरह के कथन विभिन्न राष्ट्रवादी नेताओं ने खुलकर गांधी जी के विरोध में प्रस्तुत किए, जिससे कहीं ना कहीं असंतोष उत्पन्न असंतोष का प्रदर्शन होता है। उन्हीं असंतोषों के बीच वैचारिक रूप से कुछ व्यक्तियों के नेतृत्व में कांग्रेस के कुछ लोग एक नई दिशा में जाना चाह रहे थे, जो परिवर्तनवादी कहलाए। परिवर्तनवादी कहलाए। हुआ यूँ कि असहयोग आंदोलन के समाप्ति के बाद पूरे हिंदुस्तान में एक मिथक चली आ रही थी कि अब गांधी जी के दिशा निर्देशों पर ही काम किया जाएगा, कोई भी कदम गांधी जी के शब्दों के बाद ही किया जाएगा। तो गांधी जी तो देशव्यापी स्तर पर असहयोग के प्रस्ताव को, असहयोग से संबंधित विभिन्न घोषणाओं की घोषणा कर चुके थे। तो एक असमंजस की स्थितियाँ बन चुकी थी पूरे देश में। और उसी समय 1923 में, नवंबर 1923 में आम चुनाव होने वाले थे, जिसका प्रावधान 1919 के भारत शासन अधिनियम में लाया जा चुका था पहले ही। तो लोग कंफ्यूजनल कंडीशन में थे कि इस चुनाव में भाग लिया जाए या ना जाए, क्योंकि गांधी जी जेल चले, गांधी जी को तो जेल में बंद कर दिया गया था छह वर्षों के लिए। तो लोग परिवर्तन, <clears throat> लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड कंडीशन में थे कि उस चुनाव में भाग लिया जाए या नहीं लिया जाए, क्योंकि लोग गांधी को सुन रहे थे, लोग गांधी को समझ रहे थे, लोग गांधी का नेतृत्व चाह रहे थे और गांधी जी उस समय शांत हो चुके थे कुछ दिनों के लिए। तो कंफ्यूजनल स्थिति उत्पन्न होनी निश्चित थी। तो उन्हीं परिस्थितियों के मध्य कांग्रेस में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के नेतृत्व में कुछ कांग्रेसी नेताओं का यह मत था कि विधायिका में चुनाव में भाग लेकर पहले विधायिका में प्रवेश किया जाए और उसके बाद प्रवेश करके एक अलग तरीके से अंग्रेजी सरकार का विरोध किया जाए। लेकिन जो परंपरागत रूप से गांधी जी के अनुयायी थे उन लोगों ने विरोध कर दिया। इस प्रकार कांग्रेस का वैचारिक रूप से स्पष्ट नहीं कहा जाए, वैचारिक रूप से दो वर्गों में विभाजन दोबारा हुआ। वह था स्वराजवादी या परिवर्तनवादी, जो परिवर्तन चाह रहे थे, और वो थे मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के समर्थक। इस गुट के प्रमुख नेता मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, सी आर दास, इनके जो भी समर्थक थे वो परिवर्तनवादी कहलाए, स्वराजवादी कहलाए। लेकिन जो परंपरागत राष्ट्रवादी नेता थे जैसे राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालाचारी, राजेंद्र प्रसाद, सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल, N. G. Ranga, सिर्फ चार ही नहीं थे, परंपरागत रूप से गांधी जी के स्थायी अनुयायी जो थे उन सब ने विरोध किया और वो अपरिवर्तनवादी कहलाए, अर्थात जो परिवर्तन नहीं चाह रहे थे। इस प्रकार कांग्रेस का दो वर्गों में पुनः विभाजन हो गया, परिवर्तनवादी और अपरिवर्तनवादी। उसी दरमियान 1922 के दिसंबर माह में कांग्रेस का नियमित वार्षिक अधिवेशन गया में आयोजित किया गया था। उसकी अध्यक्षता चितरंजन दास ने की थी। अपने अध्यक्षीय भाषण में उन्होंने विधायिका में प्रवेश होने होकर अंग्रेजी अंग्रेजी सरकार के विरोध की बात रखी थी और एक प्रस्ताव पेश किया था इस संदर्भ में। गया अधिवेशन, लेकिन इस गया अधिवेशन में वह प्रस्ताव नहीं पारित हुआ, नहीं पारित हुआ। परिणाम स्वरूप नाराज होकर चितरंजन दास ने त्यागपत्र दे दिया कांग्रेस की सदस्यता से। और उसके बाद मार्च 1923 का माह आता है, उसमें मार्च 1923 इलाहाबाद जग शहर था, उसमें मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के नेतृत्व में एक अखिल भारतीय समिति का आयोजन किया गया, एक अखिल भारतीय सभा का आयोजन किया गया। अखिल भारतीय सभा का आयोजन किया गया इलाहाबाद में मार्च 1923 में। और उस सम्मेलन में, उस सभा में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के सभी अनुयायी लगभग शामिल हो चुके हुए थे। उसी बैठक में स्वराज पार्टी की नींव रखी गई और स्वराज पार्टी का गठन किया गया। उसके अध्यक्ष, स्वराज पार्टी के जो अध्यक्ष थे वो चितरंजन दास बने और महासचिव मोतीलाल नेहरू बने। जब नवंबर माह आया उसी वर्ष 1923 में, तो इन लोगों ने चुनाव में भाग लिए। केंद्रीय असेंबली, केंद्रीय परिषद, केंद्रीय परिषद में 101 सीटों के लिए चुनाव हुए, जिसमें 42 पर स्वराज पार्टी ने जीत हासिल की। ये तो केंद्रीय परिषद की बात करते हैं और अब बात करते हैं प्रांतीय परिषदों की। प्रांतीय परिषदों की अगर बात करें तो प्रांतीय परिषदों में उम्मीद से बढ़कर स्वराज पार्टी को सफलता मिली। जैसे पहला बंबई, दूसरा बंगाल, तीसरा संयुक्त प्रांत और चौथा उत्तर प्रदेश यूपी। इन चार राज्यों में स्वराज पार्टी को आशातीत सफलता मिली और इसी सफलता के मध्य <clears throat> स्वराज पार्टी ने इन प्रांतों में अपनी सरकारें बनाई। और बंगाल में चितरंजन दास चूंकि इस स्वराज पार्टी के प्रमुख नेता थे, तो बंगाल में चितरंजन दास के नेतृत्व में सरकार बनी।
चितरंजन दास के नेतृत्व में बंगाल में, चितरंजन दास के नेतृत्व में बंगाल में सरकार बनी। केंद्रीय असेंबली में, केंद्रीय परिषद में स्वराज पार्टी के नेता मोतीलाल नेहरू थे। इन्होंने कई महत्वपूर्ण कार्य किए, जैसे हर बार ये बजट को निष्प्रभावी कर देते थे, जिसके लिए वायसराय को अपना वीटो लगाना पड़ता था। इन्होंने कई महत्वपूर्ण कार्य किए, जैसे उसमें पहला यही था कि नियमित रूप से बजट को इन्होंने अस्वीकृत करने का काम किया, जिसके लिए हर बार वायसराय को वीटो लगाना पड़ता था। दूसरा, गोलमेज सम्मेलन करवाए जाने की अनुशंसा इन्हीं लोगों ने की थी सबसे पहली बार। गोलमेज सम्मेलन, या यूँ कहें गोलमेज सम्मेलन की विचारधारा, अवधारणा सबसे पहले स्वराज पार्टी ने ही प्रस्तुत की थी अंग्रेजी सरकार के समक्ष। तीसरा, मुंडीमैन समिति। इनके प्रयासों से मुंडीमैन समिति का गठन किया गया, जिसमें, जिसका प्रमुख उद्देश्य था उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की समीक्षा करना। चौथी बात, चौथा प्रमुख कार्य जो इन्होंने किया, मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में, मोतीलाल को मोतीलाल मोतीलाल नेहरू Screen samiti का गठन का सदस्य बनाया गया था। Screen samiti, इस Screen samiti का गठन इसलिए किया गया था कि इस, इसका काम, इसका उद्देश्य था कि इस बात की समीक्षा करना, इस बात का, इस बात पर अनुसंधान करना कि भारतीयों को भारतीय से, अंग्रेजी सेना में शामिल किया जाए या ना जाए, और अगर जाए तो कितना, कितनी संख्या में उनको नियुक्त किया जाए, ताकि अठारह सौ सत्तावन वाली घटना ना हो पाए। Screen samiti का यही उद्देश्य था और Screen samiti का सदस्य मोतीलाल नेहरू को बनाया गया था। अगला, विट्ठल भाई पटेल। विट्ठल भाई पटेल को इनके प्रयासों से केंद्रीय परिषद का अध्यक्ष बना दिया गया।
इसी बीच गांधी जी को रिहा कर दिया गया बीमारी के आधार पर और नवंबर 1924 में महात्मा गांधी और चितरंजन दास के मध्य एक समझौता हुआ, जिसको गांधी दास पैक्ट के नाम से भारत का इतिहास जानता है। इसके तहत राजनीतिक दायित्व जो, जो थे, राजनीतिक दायित्व कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में स्वराज पार्टी को दिए गए। गांधी जी को रचनात्मक कार्यों की ज़िम्मेदारी दी गई। रचनात्मक कार्यों की ज़िम्मेदारी दी गई। इसी ज़िम्मेदारी के निर्वहन के दौरान गांधी जी ने All India spinners association की स्थापना की, जिसका प्रमुख उद्देश्य खादी को बढ़ावा देना था। इसके साथ साथ All India village association की भी स्थापना की ताकि ग्रामीण उद्योगों को बढ़ावा दिया जाए। इस प्रकार गांधी जी ने और इन, इस गांधी दास पैक्ट के सभी प्रावधानों की पुष्टि गांधी जी ने बेलगांव अधिवेशन में की थी। 1924 में दिसंबर में जो आयोजित किया गया था। आरंभ में तो कांग्रेस के अनुरूप स्वराज पार्टी कार्य करती रह गई, लेकिन उसके बाद 1925 में जब चितरंजन दास की मृत्यु हुई, सी आर दास की मृत्यु हुई, उसके बाद इन्होंने अंग्रेज़ी सरकार को सहयोग देना आरंभ कर दिया। इनकी गतिविधियों को देखते हुए कांग्रेस ने इनको वापस बुलाया कि अब छोड़ दीजिए, अब आप वापस हमारे पास ही आ जाइए। ये लोग त्याग पत्र देकर वापस आ गए और <clears throat> इनके निष्प्रभावी होने के परिणाम 1926 में देखने को मिले। जब 1926 में पुनः आम चुनाव करवाए गए तो उसमें जहां-जहां इनकी एक, जहां-जहां इनका बहुमत था वहाँ भी इनकी सरकार नहीं बन पाई। क्यों? क्योंकि ये बहुमत प्राप्त करने में सफल नहीं हो पाए। जैसे बंगाल, बंबई, मध्य प्रांत, उत्तर प्रांत, मतलब चूँकि सांप्रदायिकता बहुत अपनी चरम अवस्था पर पहुँच चुका था तो उन्हीं दरमियान उसी बीच ये सफल नहीं हो पाए, आशातीत सफलता इनको नहीं प्राप्त हो पाई। सिर्फ़ मद्रास में आधे सीटों पर इन्होंने विजय प्राप्त की। इसके अतिरिक्त केंद्रीय असेंबली में भी इनको कोई विशेष सफलता हाथ नहीं लगी केंद्रीय परिषद में।
तो इस प्रकार स्वराज पार्टी का गठन हुआ, स्वराज पार्टी का पुनः कांग्रेस में विलय हो गया। इसी दरमियान गांधी दास पैक्ट भी देखने को हमें मिला। अगले अध्याय में कुछ नया सीखने का प्रयास करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।